दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग समद्विबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालना सीखेंगे। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये एक समद्विबाहु त्रिभुज है। तो इसका क्षेत्रफल हम लोग दो विधियों से निकालेंगे। सबसे पहला जो विधि है वो हम लोग सूत्र से निकालेंगे, यानी कि समद्विबाहु त्रिभुज के क्षेत्रफल का एक डायरेक्ट सूत्र होता है, उस सूत्र से इसका क्षेत्रफल सबसे पहले निकालना सीखेंगे। और जो दूसरा विधि है, मान लीजिए आप समद्विबाहु त्रिभुज के क्षेत्रफल का सूत्र भूल चुके हैं, तो फिर आप लोग इसका क्षेत्रफल किस तरह से निकालेंगे वो भी हम लोग इसी वीडियो में डिस्कस करेंगे। दूसरा विधि वही है। तो देखिए इस वीडियो में मैंने समद्विबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालना एकदम बेसिक से सिखाया है, एकदम जीरो लेवल से सिखाया है और इसे हर कोई समझ सकता है। बस आप लोग इस वीडियो को थोड़े ध्यान से देखिएगा, आपको हर एक चीज़ अच्छे से समझ आ जाएगा। तो देखिए सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि समद्विबाहु त्रिभुज क्या होता है, ठीक है। तो देखिए इसका परिभाषा क्या होता है, तीन भुजाओं से घिरी हुई ऐसी बंद आकृति जिसकी दो भुजाएं बराबर लंबाई की हों समद्विबाहु त्रिभुज कहलाता है। अब देखिए भुजा क्या होता है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये एक त्रिभुज है, तो इसमें ये जो रेखा है ना तीनों इसी को भुजा कहते हैं। तो परिभाषा क्या है कि तीन भुजाओं से घिरी हुई ऐसी बंद आकृति जिसकी दो भुजाएं बराबर हो। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि इसमें तीन भुजा है, तो तीनों भुजा का कुछ ना कुछ लंबाई होगा। तो अगर दो भुजा बराबर लंबाई की है तो उसे समद्विबाहु त्रिभुज कह देंगे। जैसे इस त्रिभुज में आप देख सकते हैं कि ये 10 सेंटीमीटर लंबा है, ये भुजा 10 सेंटीमीटर लंबा है, ये 6 सेंटीमीटर लंबा है, तो ये दोनों बराबर भुजा है, तो ये अलग है, यानी कि ये समद्विबाहु त्रिभुज है। उसी तरह से ये भी समद्विबाहु त्रिभुज है। मान लीजिए आपको ये परिभाषा आप भूल चुके हैं, तो फिर आप कैसे पहचानेंगे? तो देखिए ये समद्विबाहु त्रिभुज का अर्थ समझ लीजिए। समद्विबाहु तीन शब्दों से मिलकर बना हुआ है, सम प्लस द्वि प्लस बाहु। सम का मतलब होता है बराबर यानी समान, द्वि का मतलब होता है दो, बाहु का मतलब होता है भुजा, यानी कि बराबर दो भुजा। तो आप देख सकते हैं कि समद्विबाहु शब्द में उसका परिभाषा छुपा हुआ है, बराबर दो भुजा, ठीक है ना। हमने यही परिभाषा जाना था कि तीनों भुजा में से दो भुजा बराबर होगा, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग समद्विबाहु त्रिभुज पहचान सकते हैं। अब यहाँ पे हम सूत्र देख लेते हैं। तो देखिए समद्विबाहु त्रिभुज के क्षेत्रफल का सूत्र होता है ए बाई फोर रूट में four B square minus A square. अब इसमें ए क्या है, बी क्या है, तो ए जो है अलग भुजा की लंबाई है, बी जो है बराबर भुजाओं की लंबाई है। अलग भुजा का मतलब क्या हुआ, देखिए यहाँ पे 10 10 दो बार आ रहा है, तो ये अलग तो नहीं है, ये बराबर भुजा की लंबाई है, यानी कि बी बराबर 10 है। और ये आप देख सकते हैं ये सबसे अलग भुजा की लंबाई है, तो ए बराबर 6 हो जाएगा। यानी कि अगर हमें इसका क्षेत्रफल सूत्र से अगर हम लोग निकालेंगे तो ए बराबर 6 हो जाएगा, क्योंकि ए ये अलग है सबसे, और 10 देख सकते हैं ये बराबर है दोनों, तो बी बराबर 10 हो जाएगा। आप देख सकते हैं ए बराबर अलग भुजा की लंबाई, बी बराबर बराबर भुजा की लंबाई। उसी तरह से मान लीजिए अगर इसका क्षेत्रफल निकालना है तो ए बराबर 6 हो जाएगा, बी बराबर 5।
तो चलिए अब हम लोग इसके सूत्र से त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालते हैं, ठीक है। तो हम लोग इसी त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालेंगे। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इसको इस तरह से सवाल के रूप में लिख दिया गया है कि त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो देखिए इसका क्षेत्रफल निकालने के लिए ये आप देख सकते हैं कि ये समद्विबाहु त्रिभुज है। तो सबसे पहले ए और बी का मान लिख लेते हैं। तो इसमें ए बराबर क्या हो जाएगा, ए बराबर छः, क्योंकि सबसे अलग भुजा यही है, और बी बराबर क्या हो जाएगा, बी बराबर आपका हो जाएगा दस, ठीक है। तो ए और बी का मान सबसे पहले लिख लीजिए। अब हम लोग इसका क्षेत्रफल निकालेंगे। तो आप देख सकते हैं समद्विबाहु त्रिभुज है, तो समद्विबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल का सूत्र लिखिए। तो लिखेंगे त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल बराबर, तो चूंकि आप लोग देख सकते हैं कि त्रिभुज ए बी सी समद्विबाहु त्रिभुज है, तो समद्विबाहु त्रिभुज के क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है, ए बटा चार रूट में four B square minus A square. तो आप लोग क्या करिए, ए और बी का मान इसी में रख दीजिए। तो ए बराबर छः है तो ये हो जाएगा छः बटे चार। अब यहाँ पे देख सकते हैं कि बीच में यहाँ पे कोई चिन्ह नहीं, मतलब यहाँ पे गुणा का चिन्ह होगा। फिर ये हो जाएगा रूट, अब देखिए फोर बी स्क्वायर तो ये हो जाएगा चार, और यहाँ पे देखिए बी स्क्वायर, यहाँ पे बीच में कोई चिन्ह नहीं है तो यहाँ पे गुणा हो जाएगा बी स्क्वायर, बी का मान दस है यानी कि दस का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, माइनस ए का स्क्वायर, ए बराबर छः है तो ये हो जाएगा छः का स्क्वायर। अब इसी को आप लोग हल करिए तो ये छः बटा चार है तो इसको हम काट के छोटा कर सकते हैं, तो दो तिया छः, दो दूना चार, तो ये हो जाएगा तीन बटे दो। तो आप इसको काट भी सकते हैं, वैसे भी हल कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, बाद में काट सकते हैं। अब इसको आप लोग हल करिए, तो यहाँ पे ये रूट लगाइए, तो यहाँ पे हो जाएगा चार गुणा दस का स्क्वायर, यहाँ पे दो घात है ना तो दस का दो बार गुणा करेंगे तो दस दाम पे सौ, फिर माइनस छः पर दो घात है तो छः का दो बार गुणा करेंगे, छः छः एक छत्तीस। अब इसके बाद ये हो जाएगा तीन बटे दो गुणा रूट में चार और सौ का गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा चार सौ, फिर माइनस ये हो जाएगा छत्तीस। यहाँ पे आप लोग एक गलती मत करिएगा, यहाँ पे सबसे पहले हम गुणा करेंगे फिर घटाएंगे, ये नहीं कि सौ में से छत्तीस घटा दे फिर गुणा करें, गलती हो जाएगा। सबसे पहले गुणा किया जाता है फिर घटाया जाता है। तो ये हो जाएगा तीन बटे दो फिर गुणा, यहाँ पे रूट में चार सौ में से छत्तीस घटाएंगे तो ये कितना आ जाएगा, ये आपका आ जाएगा तीन सौ चौंसठ। अब देखिए यहाँ पे यहाँ तक तो सब लोग लगा लेंगे, मतलब यहाँ तक सभी बच्चे लगा लेते हैं, लेकिन इसके बाद गलती करना शुरू कर देते हैं। तो इसके बाद आप लोग ज़रूर समझिएगा क्योंकि इसी में गलती होता है। तो जैसे ही आप लोग हल करेंगे तो यहाँ पे रूट में एक संख्या आ जाएगा, तो इसके बाद आप लोग कैसे हल करेंगे वो आप लोग ध्यान से समझिएगा। तो इसे समझने के लिए हम लोग कुछ अलग से एग्जाम्पल ले लेते हैं। मान लीजिए यहाँ पे रूट के अंदर अड़तालीस लिखा है, ठीक है, तो इसके बराबर हम कुछ ना कुछ यहाँ पे लिख सकते हैं। फिर मान लीजिए यहाँ पे रूट के अंदर छत्तीस लिखा है तो इसके बराबर हम कुछ कुछ ना कुछ लिख सकते हैं। यहाँ पे रूट के अंदर अगर छः है तो इसके बराबर भी हम लोग यहाँ पे कुछ ना कुछ लिख सकते हैं। यानी कि एक रूल समझ लीजिए कि अगर रूट के अंदर कोई संख्या लिखा है तो उसके बराबर हम कुछ ना कुछ लिख सकते हैं। लिखने का तरीका क्या होता है वो समझिए। सबसे पहले मान लीजिए यहाँ पे रूट में अड़तालीस है तो इसके बराबर हम क्या लिख सकते हैं, कैसे पता चलेगा, लिखने का तरीका क्या है। तो आप लोग कैसे करेंगे, रूट के अंदर जो 48 है ना, इसका आप लोग अभाज्य गुणनखंड करिए इस तरह से। तो दो दूना चार, दो चौक आठ, दो एकम दो, दो दूना चार, दो छः के बारह, दो तीन छः, तीन एकम तीन। तो 48 का अभाज्य गुणनखंड ये हो गया। अब यहाँ पे जो संख्या आया है इन सभी का गुणा करेंगे ना तो 48 आ जाता है, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, ये रूट लगाइए, इस 48 की जगह इन सब का गुणा कर लीजिए, दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा तीन, ठीक है। अब इसके बाद देखिए क्या होता है, रूट के अंदर अगर दो संख्याओं का गुणा किया जाता है तो उससे एक बाहर निकल जाता है। मतलब यहाँ पे देखिए दो दो बार आया है तो इस दो में से एक दो रूट से बाहर निकल जाएगा। यहाँ पे देखिए दो दो बार आया है तो इस दो से एक दो बाहर निकल जाएगा। यहाँ पे तीन अकेला है ना, तो जो अकेला आता है वो रूट के अंदर रह जाता है, ठीक है। तो इस दो दो में से एक दो बाहर निकल गया, फिर गुणा इस दो में से एक दो बाहर निकल जाएगा, यानी रूट से। रूट के अंदर ये तीन बचा, तीन का जोड़ा नहीं मिल पा रहा है, तीन अकेला है तो ये रूट के अंदर ही रहेगा। तो आप लोग ये रूल याद रखिएगा। अब इन दोनों का गुणा करिए तो दो दूना चार हो जाएगा, ये हो जाएगा रूट तीन, यानी कि रूट अड़तालीस बराबर हम इतना लिख सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे रूट में छत्तीस है, रूट में छत्तीस है तो इसके बराबर हम क्या लिख सकते हैं, वैसे ही करिए। यहाँ पे रूट के अंदर छत्तीस है तो छत्तीस का अभाज्य गुणनखंड करिए। अगर आपको ये अभाज्य गुणनखंड इस तरह से करना नहीं आता है तो उसका लिंक मैं यहाँ पे दे दूंगा। ये दो से कटेगा, दो एकम दो, दो आठ सोलह, दो नौ अट्ठारह, तीन त्रिका नौ, तीन एकम तीन। तो इन सब का गुणा करने पर छत्तीस आ जाएगा। तो यहाँ पे रूट लिखिए, फिर दो गुणा दो गुणा तीन गुणा तीन। तो आप देख सकते हैं दो दो बार आया है तो इस दो में से एक दो बाहर निकल गया। यहाँ पे तीन दो बार आया है तो एक तीन बाहर निकल गया। तो आप देख सकते हैं रूट में कुछ नहीं अकेला बचा। तो जब रूट में कुछ नहीं बचता है तो रूट गायब कर देते हैं, तो ये हो जाएगा दो तीन छः। तो यहाँ पे रूट में छत्तीस लिखा है तो उसको हम छः लिख सकते हैं, ठीक है। अब वैसे देखिए रूट में अगर छः है तो इसके बराबर हम क्या लिख सकते हैं, तो छः का अभाज्य गुणनखंड करेंगे तो ये हो जाएगा दो तीन छः, तीन एकम तीन, यानी कि रूट में दो गुणा तीन। तो आप देख सकते हैं दो अकेला है, तीन अकेला है, जोड़ा तो मिल नहीं रहा है, जोड़ा मिलता तो एक एक हम बाहर निकाल लेते हैं, तो यानी कि ये हम इनका गुणा कर लेंगे छः, यानी कि रूट छः को छः लिख सकते हैं क्योंकि जोड़ा नहीं मिल रहा है। तो आई होप आपको समझ आ गया होगा। तो यहाँ पे आप देखिए रूट में तीन सौ चौंसठ है तो इसके बराबर हम क्या लिख सकते हैं, तो वैसे ही करिए, रूट में तीन सौ चौंसठ है तो हम तीन सौ चौंसठ का अभाज्य गुणनखंड करेंगे तो दो एकम दो, दो आठ सोलह, दो दूना चार, फिर ये हो जाएगा दो नौ अट्ठारह, दो एकम दो। अब ये सात से कटेगा, सात एकम सात, सात त्रिक इक्कीस, तेरह से कटेगा, तेरह एकम तेरह। तो हम इसके बराबर क्या लिख सकते हैं, दो गुणा दो गुणा सात गुणा तेरह। तो यहाँ पे देखिए दो दो बार आ रहा है, मैंने दो का जोड़ा मिल गया तो एक दो बाहर निकल जाएगा रूट से।
ये रूट में देखिए सात अकेला है, तेरह अकेला है, तो ये रूट के अंदर ही रह जाएगा, जिसका जोड़ा मिलता है वही बाहर निकलता है। तो ये हो जाएगा दो और इनका गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा तेरह सत्ते इक्यानवे, यानी कि आप देख सकते हैं कि तीन सौ चौंसठ बराबर हम इतना लिख सकते हैं, मतलब रूट में अगर इतना है तो। तो हमें क्या करना है, अब इसके अगला स्टेप में हम ये लिखेंगे तीन बटे दो फिर गुणा, अब इसके जगह पे हम ये वाला लिख देंगे दो रूट में इक्यानवे, दो रूट में इक्यानवे, ठीक है। तो आप लोग ये सब रफ में करिएगा और इसके बाद डायरेक्ट ये स्टेप पर आ जाइएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए दो और यहाँ पे रूट है तो इनके बीच कोई चिन्ह नहीं, तो यहाँ पे गुणा होता है। अब ये दो से दो कट जाएगा, इन दोनों का गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा तीन रूट में इक्यानवे। तो इस तरह से हमने त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल इतना निकाल लिया। अब यहाँ पे आप लोग एक रूल समझ लीजिए कि जब भी हम लोग क्षेत्रफल निकालेंगे तो हमेशा उसके मात्रक में दो घात होता है, यानी कि ये सब सेंटीमीटर में है ना, तो हम यहाँ पे सेंटीमीटर लिखेंगे और यहाँ पे दो घात लगाना जरूरी है, नहीं तो गलत हो जाएगा। तो इस तरह से इसका क्षेत्रफल तीन रूट में इक्यानवे आ गया। तो इस तरह से हम लोग समद्विबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालते हैं, ठीक है। अब ये मान लीजिए कि आप ये सूत्र भूल चुके हैं, तब आप लोग इसका क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे, तो वहाँ पे हम लोग इसका क्षेत्रफल हीरोन के सूत्र से निकालेंगे। तो देखिए हीरोन के सूत्र से किसी भी त्रिभुज का क्षेत्रफल निकाला जा सकता है, बस उस त्रिभुज की तीनों भुजा की लंबाई पता रहना चाहिए। तो इसमें तीनों भुजा की लंबाई पता है तो हम इसका क्षेत्रफल हीरोन के सूत्र से निकाल सकते हैं। तो हीरोन के सूत्र से क्षेत्रफल निकालने के लिए आपको ए बी सी मानना पड़ता है। तो ए बी सी किसको मानेंगे, तो देखिए ए बराबर आप छः लिख लीजिएगा, बी बराबर आप लोग दस लिखिएगा और सी बराबर दस लिखिएगा, या फिर आपकी मर्जी ए बराबर ये दस लिखिए, बी बराबर छः लिखिए, सी बराबर दस लिखिए। मतलब ए बी सी तीनों भुजा की लंबाई है तो आप लोग इधर उधर करके मान सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब ए बी सी क्या है वो समझने के लिए और हीरोन के सूत्र से क्षेत्रफल निकालने के लिए आपको ये वीडियो देखना पड़ेगा। इसको आप लोग देख लीजिए, आप लोग हीरोन के सूत्र से क्षेत्रफल निकाल पाएंगे। तो चलिए मैं आपको यहाँ पे एक सवाल दे देता हूँ कि यहाँ पे आप देख सकते हैं ये एक समद्विबाहु त्रिभुज है, आप लोग इसका क्षेत्रफल निकाल करके कमेंट में ज़रूर बताइएगा।